आज हम लाँच कर रहे हैं नेक्स प्रड़क्ट स्ट्रेडिट सिंग एक्प्मेंट सिरीज का जिसका नाम है वाल मांटेड केबल क्रोज सबसे पहले इस मशीन के दो में बेनिफिट्स हैं एक तो यह बहुत ही कोस्ट एफिशेंट प्रड़क्ट है काफी कम कोस्ट में बनता है दूसरा लेस स्पेस काफी कम जगा लेता है अगर आप इसे अपने होंग जिम सेट अप में इंस्टॉल करते हैं तो यह ऐसी मशीन है ज लोज करना चाहिए तो इस एकिप्पन की क्या कोस्ट है क्या इसकी फंक्शिनिंग है क्या इसकी इंस्टॉलेशन है वह सारा इस वीडियो में आपको दिखाने जाए तो अब इंस्टॉलेशन हो रही है केवल क्रोस बॉल मौन्टिट पुली की तो यह सारे आप देख सकते तो यहां पर हमने नाइलन पॉलीस यूज की है यह स्टील की है यह पूरा गहरांगर्ज का लो है तो अभी इंस्टॉलेशन दिखाएंगे आपको पूरी वाल मौंटिड की तो आप देख सकते हैं जो बेस है वो पूरा इन्होंने लगा दिया है तो अब भी जो एक्चुल गेम है इंस्टॉलेशन की वह होगी तो यह केवल यह एंकर बोल्ट और यह सभी जो केवल के साथ अटैच करने वाली बॉल्ल्स और हुक्स हैं तो यहां पर पूरी इसे प्रो पर एंकर बोल्ट लगेंगे तो यह हिस्सा दिवार में चला जाएगा तो इसकी फाइनल इंस्टॉलेशन जो एंकर बोल्ट के साथ है वह होगी अब वाल में तभी से बोलते हैं वाल माउंटेड अ कि दुदान बाल में चारी आयास हो में वाल में ने चार को में लगेगा हाथ है थाहिपन् ब५ल्स तो अभी केबल इंस्टॉल कर रहे है तो अभी प्रॉपर केबलिंग को करने के बाद आपको पूरा व्यू दिखाएंगे किस तरह इसको यूज करेंगे हैं मशीन को जैसे कि इसका नाम ही वाल मौंटीड है तो वाल पे हमने एंकर बॉल्ट के साथ इसकी फिटिंग किया है ऐ यहां पर भी जमीन में दो इंटर बोल्ट जो हमने यह नायलम की पूलीज यूज की है 14 यूज की है जितनी जादा पूलीज होती है उतनी जादा स्मूध फंक्शनिंग रहती है इसकी आपको एक बार थोड़ा सा डेमंस्ट्रेशन करके दिखाऊंगा इसमें 28 mm की प्लेट जालकर तो चेक करते हैं कि आपको मैं दिखा रहा हूं किस तरह से इक बार प्लेट डालके इसमें इसकी फंक्शनिंग दिखाने जाएंगा तो मैं एक बार प्राइसेप्स करके दिखाऊंगा तो आप देख सकते हैं कि ज्यादा नौइस नहीं कर रही अभी थोड़ी बहुत इसमें ऑईलिंग और ग्रीसिम होने के बाद और स्मूध हो जाएगी तो यह है एक डेमंस्ट्रेशन वार मांटीड केबल क्रोस किस्टमाइशन नहीं है कलर सक्सिमाइशन है जो यह यूज किया है ये स्टेल स्टील है और जो लोगा ंवने यूज किया है ग्यारा गाज इस ऐलमा का है नाइलन की पुली सेंचोधा पुलीज है फो इस प्रोड़क्त की कोस्ट जो हमने रखी है वह है ट्ववंटी टू तो इसमें GST included है लेकिन अगर आप कहीं भी और आवर इंडिया कहीं भी इसको shipping करवाते हैं तो shipping charges आपको फुद बियर करने पड़ेंगे लेकिन हमारे प्रोड़क्ट की cost 22,000 including GST है rest अगर customization करके आप चीनफ बार एड़ करते हैं तो उसकी कुछ extra costing होगी आप shredded sink equipment series की इस product को buy करना चाहते हैं तो आप चाहें तो मुझे email कर सकते है shredded.sync at the rate of gmail.com आप चाहें तो मुझे instagram पर भी message कर सकते है shredded.sync मेरा instagram का account है आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, press the bell icon and stay tuned क्योंकि फैब के first week में हम अगला product launch करने जा रहे हैं shredded sink equipment series का उसमें जो आपने last heavy UT bench लेका था उसका upgrade version हम लेकर आ रहे हैं so stay tuned, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, till then take care